आजकल देख लीजिए कुछ नौजवान ऐसे हैं, उनके बाल रखने का अंदाज ही अलग है। एक पिक्चर में मैंने देखा, एक पिक्चर मतलब एक मेरे मोबाइल पर किसी ने भेजा, एक सूरत भेजी, तो वो सुअर कट बोलते हैं उसको। अब कहाँ मालूम कहाँ का सुअर है, कहाँ से चलाया उठ के पता नहीं। अब वो भी हीरो बन गया है, तो बाल भी वैसे काटते, कभी कभी दाढ़ी भी वैसे ही काट लेते हैं। जैसे बाल काटते हैं वो क्या, चारों तरफ घुमा के काटा और बीच में उठा दिया। अभी I P L चल रहा है, मार्च में शुरू हुआ, अप्रैल मई तक चलेगा। तो वेस्ट इंडीज टीम के एक दो खिलाड़ी है ना, जिसका नाम है रसल, फिर इसी तरह सुनील नारायण, तो उसका बाल कैसे कटा हुआ है। तो अपने नौजवान भी कुछ लोग वैसे ही बाल काट के घूम रहे हैं। कुछ नौजवानों को आप देखिए कान में बाली पहन के घूम रहे हैं। रे भाई, तू तो मर्द पैदा हुआ था, तो औरत कब से बन गया भाई, पता ही नहीं चल रहा है। फिर इसी तरह आप देखिए एक चीज और है, कपड़ा पहनने में फटी पैंट आ गई है। ये फटी पैंट क्या है भाई? फटी पैंट तो बेचारे गरीब लोग पहनते हैं, लेकिन अब तो मालदार लोग भी फटी पैंट पहन रहे हैं। और फटी पैंट का मतलब लड़के भी पहन रहे हैं, लड़की भी पहन रही है, और पूरा पैर नजर आता है, फटी पैंट। किसी शायर ने कहा, कमी लिबास की तन पे अजीब लगती है, कमी लिबास की तन पे अजीब लगती है, अमीर बाप की बेटी गरीब लगती है। यानी बेचारी गरीब है तभी तो फटी पैंट पहने हुए है। भाई गरीब लोग ही फटा पुराना पहनते हैं, लेकिन आजकल तो मा, मालदार लोग, आजकल तो मालदार लोग फटी पैंट पहन के घूम रहे हैं। भाई भी घूम रहा है, बहन भी घूम रही है, फटी पैंट। या बनी आदम कद अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सवातिकुम वरीशा, सूरा आराफ सूरा नंबर सात आयत नंबर छब्बीस, उसके अंदर क्या है? ऐ आदम की औलाद, हमने तुम लोगों के लिए लिबास उतारा ताकि सतर को छुपा के रखो। पूरी जांघ खोल के दिखा रहे हैं, निचला हिस्सा खोल के दिखा रहे हैं। अब देखिए कपड़ा ऐसा भी फटा हुआ है, ये साइड से भी एक कट आ गया है, ये गोल गोल फाड़ देने का, पीछे से भी आ गया गोल गोल फाड़ देने का, ये साइड से भी फाड़ देने का, इधर से भी फाड़ देने का, पीछे से भी फाड़ देने का। अब कहां कहां फाड़ फाड़ के लाएंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और हमारे भी कुछ नौजवान इसी में लगे हुए हैं, कुछ बहन भी यही पहन रही है। अब आगे चल के भाई लोग भी सोच रहे होंगे कि हमारे लिए फटी पैंट, तो अभी उनके लिए पैंट फटी है, कुर्ता उनका कब फटेगा ये पता नहीं, लेकिन जल्द ही वो सब भी आने वाला है। तो ये फैशन है, फैशन।